नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Competition Preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम SSC CGL 2020 के प्रीलिम एग्जाम में जो ratio and proportion यानी कि अनुपात और समानुपात के प्रश्न पूछे गए थे सारे करने वाले हैं। और आशा करते हैं कि आपको सारे जो जितने भी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं या पूछे गए हैं वो सारे समझ में आएंगे। सेम पैटर्न पे आपके आने वाले Exams लाइक CGL, CHSL के जो 2021 के एग्जाम्स है, CPO, MTS, सब में भी इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आपको इन क्वेश्चंस को अच्छे से करना है, साथ ही साथ प्रैक्टिस करते रहना और बाकी एग्जाम आपका नियर है उसके लिए गुड लक, पढ़ते रहें, कोई दिक्कत नहीं है। पहले प्रश्न पे आते हैं, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। एक प्रश्न पिछले 2-3 सालों से इनिशियली ये प्रश्न नहीं पूछा जाता था, लेकिन SSC चूँकि आपको पता है कंपटीशन बढ़ता रहा है और उसी के साथ साथ SSC अपने क्वेश्चंस को थोड़ा सा मॉडिफाई करती रही है। तो प्रश्न क्या पूछते हैं आप कि when x is subtracted from each of 19, 28, 55 and 91, the numbers obtained are in order, are in proportion, what is the value of x. देखो समझो अगर मैं चार संख्याएं दे दूं, थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं कि ए बी सी और डी Proportion में कब होंगे। Proportion का साइन डुअल ratio के साइन के जैसा होता है। Proportion का मतलब होता है कि अगर ए और बी का जो अनुपात है, सी और डी का जो अनुपात है, वो दोनों अनुपात यानी ए और बी का जो अनुपात है और सी और डी का अनुपात, वो दोनों आपस में बराबर हो जाए तो ये A B C D proportion में कहलाएंगे। या अगर हम कहें ए और बी का अनुपात क्या हो जाएगा, आप कहेंगे ए बाई बी बराबर सी बाई डी, तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो A D is equal to B C. A D आप देख पा रहे होंगे कि ए डी बाह्य पदों का गुणनफल यानी एक्सटर्नल टर्म्स का प्रोडक्ट है और ये इंटरनल टर्म्स का प्रोडक्ट है और दोनों बराबर आ गए। यानी हम कह सकते हैं कि there are if there are four numbers और they are in proportion then product of exterior numbers is equal to product of interior angle interior numbers, यानी कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर अंतः पदों के गुणनफल के बराबर हो जाए तो किसमें कहलाते हैं, समानुपात में। अब यही कॉन्सेप्ट यूज कर लेना है। कहा गया 19, 28, 55 और नहीं 91 में से कुछ घटाया जाता है, वो संख्या क्या है, एक्स, यानी कि 19 में से एक्स घटाया गया होगा तो 19 माइनस एक्स, और 28 में से एक्स घटाया गया होगा 28 माइनस एक्स, फिर वही एक्स 55 में से घटाया गया यानी 55 माइनस एक्स, और फिर वही एक्स 91 में से घटाया गया यानी 91 माइनस एक्स। अगर ये Proportion में है तो आपको पता है कि इसका इसका अनुपात, इसका इसका अनुपात दोनों आपस में बराबर होंगे, नॉर्मल सी बात है। अब अगला कॉन्सेप्ट जो यूज होगा, कुछ लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करके करेंगे, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट एग्जाम में इतना भी टाइम आपके पास नहीं होता। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है इन दोनों का डिफरेंस। डिफरेंस लोगे तो 28 में से 19 घट के 9, एक्स एक्स कट जाएगा, यानी इधर का डिफरेंस 9 आया। इधर 91 में से 55 घटाओगे तो आपका डिफरेंस आ जाएगा 36 का। इधर डिफरेंस 9 का आ रहा है, इधर डिफरेंस 36 का। अब आप <clears throat> दोनों डिफरेंस को बराबर करेंगे। दोनों डिफरेंस को बराबर करने के लिए 9 को 36 बनाना पड़ेगा। तो 9 को 36 बनाने के लिए 4 से गुणा, तो 4 से गुणा किस में करेंगे, इसके अंश में, और दोनों भिन्नों के अंश को बराबर कर देंगे। आप क्या करेंगे, ratio को बराबर करेंगे। दोनों के अंश को बराबर करने के लिए दोनों रेशियोज को बराबर करने के लिए जो ratio छोटा होगा उसमें गुणा भाग करके, यानी नौ में चार से गुणा कर लिया तो छत्तीस हो गया। अब इसके चार से जो गुणा होगा वो जिस साइड डिफरेंस नौ था उसके अंश में होगा। तो हमने गुणा किया तो आ गया seventy six minus four x, ये बराबर आ गया छत्तीस इधर था तो छत्तीस मतलब छत्तीस वाले का अंश कितना था पचपन माइनस एक्स, तो दोनों के अंश को बराबर कर दिया। यहाँ से हम देख सकते हैं कि तीन एक्स बराबर आपका इक्कीस हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, यानी एक्स बराबर सात हो जाएगा। अब एक्स बराबर सात हो गया, यही पूछा गया था, यानी एक्स का मान क्या होगा। नॉर्मल सा क्वेश्चन था, दस सेकंड का प्रश्न था, थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको अच्छी करनी पड़ेगी। प्रश्न में कहा गया ए और बी दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात आठ है, यदि प्रत्येक में पाँच जोड़ा जाता है तो अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है। ए और बी का योगफल ज्ञात करो। देखो there are two numbers A and B and the ratio of the both number is five is to eight, यानी कि पाँच और आठ इनका अनुपात। कहा गया दोनों में पाँच पाँच जोड़ दिया गया, यानी कि पाँच इसमें जोड़ा गया और पाँच दूसरी वाली में भी जोड़ा गया, तो इनका जो अनुपात हो गया वो दो अनुपात तीन हो गया। अब एक काम करो, दो अनुपात तीन को थोड़ा सा बढ़ाओ। देखो पाँच से दो तो हम कह नहीं सकते क्योंकि कुछ जोड़ा गया पाँच से दो हो गया, तो ऐसा कहने में थोड़ा अटपटा नहीं लग रहा है कि पाँच में कुछ जोड़ा गया और वो दो हो गया। तो आप दो, ये दो जो है उसको पाँच से बड़ा बनाने के लिए तीन से गुणा कर दो, तीन से गुणा करोगे तो ये छः हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा। यानी आपने कहा कि पाँच जोड़ने पर, देखो हमने कितना जोड़ा है पाँच, हमने कितना जोड़ा है पाँच, पाँच जोड़ने पर ratio कितना बढ़ जाता है, देखो आठ से नौ हो गया, पाँच से छः, यानी पाँच जोड़ने पे ratio एक बढ़ गया, यानी एक ratio बराबर हम कह सकते हैं कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, एक ratio बराबर पाँच। तो आपसे कहा गया था ए और बी का योगफल, यानी ए और बी का योगफल पाँच आठ तेरह ratio, एक ratio बराबर पाँच तो तेरह ratio बराबर पैंसठ। अब जाके बताना कि ट्रिक किसे कहते हैं, ठीक है। बेसिक को ट्रिक में चेंज करना आपको इधर स्टार बैच में, जो स्टार बैच हमारा बेसिक वाला बैच चल रहा है उसमें भी मिलेगा, और वो क्लासेस इस वजह से रुकी हुई हैं क्योंकि ये वाला मैंने सोचा टॉपिक वाइज पहले कंप्लीट कर दो, उसके बाद वो कंटिन्यू किया जाएगा। उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लाइक ज्योमेट्री पूरी पूरी हो गई, ट्रिगो पूरी पूरी हो गई, अलजेब्रा सॉरी Mensuration पूरा पूरा हो गया, अब अलजेब्रा की बारी वो भी करा दिया जाएगा। कहा क्या गया कि अतुल बीस क्रय मूल्य वाला ब्रेड खरीदता है और दुकानदार को सौ रुपये का नोट देता है। दुकानदार दो, पाँच और दस रुपये मूल्य वर्ग के सिक्कों में शेष धन देता है। यदि इन सिक्कों का अनुपात पाँच अनुपात चार अनुपात एक है तो दुकानदार पाँच रुपये के कितने सिक्के देता है? उसने बीस का तो खरीद लिया सामान, सौ रुपये का नोट दिया, यानी उसे वापस कितने मिलने हैं अस्सी रुपये। वो कितने रुपये वापस पाएगा अस्सी रुपये। अस्सी रुपये उसे दो रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये के नोटों के रूप में मिलते हैं, जिनका अनुपात उसने रखा है पाँच अनुपात चार अनुपात एक। अब एक बात बताओ, ये दो रुपये है, ये पाँच रुपये है और ये दस रुपये के सिक्के हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि पाँच अनुपात चार अनुपात एक में ना होके पाँच चार और एक सिक्के हों, तो दो रुपये का पाँच सिक्का यानी दस रुपये बनेंगे, पाँच रुपये का चार सिक्का यानी बीस रुपये बनेंगे और दस रुपये का एक सिक्का यानी दस रुपये बनेंगे, यानी टोटल रुपये कितने बनेंगे दस, बीस, तीस और दस चालीस।
लेकिन आपने देखा है अभी कि रुपए जो टोटल दुकानदार ने वापस किए वो चालीस ना वापस करके अस्सी वापस किए हैं, यानी इसका दो गुना, चालीस ना होके इसका दो गुना, तो सिक्के भी पाँच चार एक ना होके इसका दो गुना होगा। अब आपसे पूछा गया है कि दुकानदार पाँच रुपये के कितने सिक्के देखा देता है, तो आपने कहा पाँच रुपये के चार सिक्के आए, आपका जो एक है वो वास्तव में दो गुना हो जाएगा, तो आप यहाँ कहेंगे कि दो रुपये के दो गुणे पाँच सिक्के, पाँच रुपये के चार गुणे दो सिक्के और दस रुपये के एक गुणे दो सिक्के हो जाएंगे, यानी पाँच रुपये के कुल कितने सिक्के हो जाएंगे, चार दूनी आठ सिक्के। बात खत्म। समझ आ गया? क्या कहा गया है, एक पुरुष और एक महिला एक साथ मिलकर किसी कार्य को छाछठ दिन में पूरा कर सकते हैं। उनकी कार्य क्षमता का अनुपात तीन अनुपात दो है। छः पुरुष और दो महिला एक साथ कार्य करते हुए, ये तो वैसे टाइम एंड वर्क का प्रश्न है, ऐसा मैंने करवाया भी है, फिर भी देख लो। कहा गया पुरुष और महिला मिलकर छाछठ दिन में, पुरुष करता है तीन, औरत करती है दो यूनिट, तो अगर दोनों साथ करेंगे तो पाँच यूनिट एक दिन में होगा। पाँच यूनिट एक दिन में होता है तो छाछठ दिन में पूरा काम हो जाता है, यानी पूरा काम हो जाएगा एक दिन में। किया गया कार्य गुणे दिनों की संख्या, यानी पाँच गुणे छाछठ यानी तीन सौ तीस। आपका गया छः पुरुष यानी अट्ठारह काम, दो महिलाएं यानी कि चार काम, टोटल एक दिन में तब होगा बाईस। करना है तीन सौ तीस, एक दिन में हो रहा है बाईस, तो टोटल दिन लगेगा तीन सौ तीस बटे बाईस यानी कि पंद्रह दिन। समझ आ गया? एज वाले प्रश्न भी पूछे जाते हैं ratio and proportion में। अगर ratio of present age of your mother to that of the daughter is seven is to one, after five years the ratio will become four is to one, what is the difference in their present ages. देखो कहा गया कि प्रेजेंट एज ऑफ मदर और डॉटर का, मदर और डॉटर की जो आयु है वो सात अनुपात एक है। बोलो क्लियर है? पाँच साल बाद, पाँच साल बाद इनकी दोनों की आयु पाँच पाँच बढ़ जाएगी, यानी पाँच इसकी बढ़ जाएगी, पाँच इसकी बढ़ जाएगी, और ratio कितना हो जाएगा, चार अनुपात एक हो जाएगा। आपको वर्तमान आयु के बीच अंतर ज्ञात करना। आपने कहा कि सात में पाँच, सात ratio में पाँच जोड़ने पे वो चार ratio हो जाता है, कुछ कहने में अटपटा लग रहा है। आप इसको कुछ किसी ऐसी संख्या से ratio में गुणा करो कि सात से बड़ा आ जाए चार, तो आप दो से गुणा कर लो, दो से गुणा करोगे दो चौको आठ और दो दूनी दो, बस काम खत्म हो गया। आपने कहा कि सात से ratio बढ़ के आठ हो जाता है जो हम पाँच जोड़ देते हैं, एक से ratio बढ़ के दो हो जाता है जो हम पाँच जोड़ देते हैं, यानी ratio में, यानी एक ratio का जो चेंज है वो वास्तव में पाँच ईयर्स जोड़ने के बाद होता है। तो आपने कहा एक ratio बराबर पाँच साल, तो उनकी वर्तमान आयु में अंतर पूछा गया है, यानी कि सात ratio और एक ratio का अंतर यानी छः ratio, एक ratio बराबर पाँच तो छः ratio बराबर तीस वर्ष आपका उत्तर हो जाएगा। डेढ़ लाइन का प्रश्न। कहा गया है कि प्रथम आठ अभाज्य संख्याओं के औसत का, प्रथम आठ अभाज्य संख्याओं यानी प्राइम नंबर्स के एवरेज का प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के औसत से अनुपात ज्ञात करो। देखो पहले आठ अभाज्य संख्या, तो इसका कोई फॉर्मूला नहीं है। अभाज्य संख्या सबसे छोटी होती है दो, फिर तीन हो जाएगी, फिर आपकी पाँच हो जाएगी, फिर सात हो जाएगी, फिर ग्यारह हो जाएगी, फिर तेरह हो जाएगी, और कितनी लेनी है आठ, फिर सत्रह हो जाएगी, फिर उन्नीस हो जाएगी। इनका औसत अगर निकालोगे तो औसत एवरेज बराबर होता है सबका सम बटे नंबर ऑफ नंबर्स। तो दो तीन पाँच पाँच दस सात सत्रह ग्यारह अट्ठाईस तीन इकतीस दस इकतालीस सात अड़तालीस दस अट्ठावन और नौ सड़सठ दस सतहत्तर इनका योग हो गया और सतहत्तर बटे आठ इनका औसत हो जाएगा हो जाएगा। अब आपने कहा कि first ten even natural numbers का, देखो पहले एन जो इवन यानी कि एक मिनट ऐसे देखो, sum of first n even numbers कितना होता है, n into n plus one ये होता है। अब सम अगर n into n plus होता है तो एवरेज कितना हो जाएगा, एन संख्याएं हैं, योग इतना है तो एवरेज बराबर होता है योग बटे पदों की संख्या, यानी n into n plus one by n, यानी एवरेज हो जाएगा एन प्लस वन। आपने कहा प्रथम कितनी, प्रथम दस, तो एन बराबर दस है तो एवरेज कितना हो जाएगा दस प्लस एक ग्यारह। अब आपको सतहत्तर बटे आठ यानी प्रथम आठ अभाज्य संख्याओं का जो औसत है और प्रथम दस सम प्राकृतिक संख्याओं का जो औसत है उसका अनुपात पूछा गया था, तो सतहत्तर बटे आठ पहली वैल्यू है और बटे ग्यारह लगाएंगे तो हर में ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह से सतहत्तर कटेगा सात, यानी ratio हो गया सात अनुपात आठ। हृदय अपना गुल्लक खोता है, उसे एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये मूल्य वर्ग के सिक्के दस अनुपात पाँच अनुपात कुल बहत्तर सिक्के थे, सिक्कों के रूप में गुल्लक में राशि। देखो एक पहला प्रश्न हमने किया था गुल्लक में सिक्कों की संख्या या सिक्कों वाले प्रश्न, दूसरा इस तरह से एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये के सिक्के हैं, ठीक है। इनका अनुपात दिया गया कितना, दस अनुपात पाँच अनुपात दो अनुपात एक। आपने कहा अगर मैं दस सिक्के, पाँच सिक्के, दो सिक्के और एक सिक्के मानूँ तो टोटल सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी, दस पाँच पंद्रह दो सत्रह एक अट्ठारह, और सिक्के अट्ठारह ना होके बहत्तर है, यानी इसका चार गुना, तो प्रत्येक के सिक्के चार गुने हो जाएंगे, यानी चार गुणे दस चालीस हो जाएगा, चार गुणे पाँच बीस हो जाएगा, चार गुणे दो आठ हो जाएगा, चार एक कम चार हो जाएगा। बोलो क्लियर है। अब आपको बताना है कि कुल कितने पैसे हैं। अगर आपको ये बताना है कुल कितने पैसे हैं तो आप क्या करेंगे, आप करेंगे एक रुपये के चालीस सिक्के, दो रुपये के बीस सिक्के, पाँच रुपये के आठ सिक्के और दस रुपये के चार सिक्के, यानी आप सीधे सीधे कह देंगे हर जगह देखो पाँच अट्ठे चालीस, दस चौको चालीस, दो बीस एवं चालीस, चालीस कम चालीस, चालीस चालीस अस्सी, चालीस एक सौ बीस, चालीस एक सौ साठ, यानी there are one hundred and sixty rupees in that क्या piggy bank, there are one sixty rupees in that piggy bank. चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देखो कहा कि बारह अठारह छः का चतुर्थ अनुपात के है, सॉरी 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 बारह अठारह और छः का चतुर्थ अनुपात के और छः के तृतीय अनुपात, अंग्रेजी में पढ़ लो फोर्थ Proportion ऑफ, ये भी अच्छा कॉन्सेप्ट, फोर्थ Proportion क्या होता है, के और सिक्स के थर्ड Proportion. देखो समझो, <clears throat> आपको एक चीज़ मैं बता दूं, ए और बी अगर दो संख्याएं हैं, इनका मीन Proportion क्या होता है, यानी मध्य अनुपात क्या होता है, मीन Proportion लिख लेना। मीन Proportion होता है अंडर रूट में ए बी।
थर्ड Proportion अगर ए बी का थर्ड Proportion सी है, ठीक है, तो आप ये जानो कि बी बटे ए बराबर सी बटे बी होता है, या हम कह सकते हैं कि बी बराबर अंडर रूट ए सी होता है। या हम अगर यहाँ से थर्ड Proportion की बात करें तो थर्ड Proportion सी बराबर होता है बी स्क्वायर बटे ए। ये क्या होता है? थर्ड Proportion, यहाँ पे लिख लेना तृतीय अनुपात। और चतुर्थ अनुपात का मतलब होता है कि अगर ए बी सी और डी चारों, मतलब ए बी सी का चतुर्थ अनुपात डी है तो आप कहेंगे ए बाई बी बराबर सी बाई डी। ये कब? फोर्थ Proportion की बात की जाए तब। तो ये तीनों कॉन्सेप्ट आप एक जगह लिख लेना। यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट की बात हुई है, एक थर्ड Proportion एक फोर्थ Proportion की। के और सिक्स का थर्ड Proportion जो भी होगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी, यानी छः का स्क्वायर बटे के, यानी कि छत्तीस बटे के, तो इसका थर्ड Proportion क्या हो गया, छत्तीस बटे के। और इनका चतुर्थ अनुपात अगर डी है तो यहाँ से आप डी बराबर कह सकते हैं बी सी बाई ए, यानी डी बराबर क्या हो जाएगा बी सी बाई ए, यानी अट्ठारह छक्के एक सौ आठ बटे बारह यानी कि नौ, ठीक है। और कहा गया दोनों बराबर, यानी नौ बराबर छत्तीस बटे के, यानी नौ से छत्तीस कटा चार, यानी के बराबर चार हो गया। एक लाइन का प्रश्न बना। समझ में आया ना मैंने क्या बताया आपको? थर्ड Proportion का सीधे फार्मूला बता दिया। फोर्थ Proportion अगर डी है, यानी डी इज फोर्थ Proportion, तो यहाँ से डी की वैल्यू देखो क्या निकल के आ रही है, डी बराबर निकल के आ रहा है बी सी बाई ए। यहाँ पे ये ए बी सी है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है, समझ आ गया। तो आप यहाँ से एक लाइन में निकाल सकते हैं। ए बी सी के बीच तीन कोई राशि है इस प्रकार से विभाजित की गई कि ए और बी का अनुपात ये है, ए और सी। एक इस भी तरह का प्रश्न आता है कि दो दो लोगों का अनुपात दिया जाता है और फिर आपसे तीनों का अनुपात निकालना जरूरी हो जाता है। ए और बी का अनुपात दिया गया नौ अनुपात आठ, ठीक है, और ए और सी का अनुपात चार अनुपात पाँच है। कहने का मतलब ए अगर चार है तो सी पाँच है, ऐसा कह दिया। अब ऐसे केस में क्या किया करो, अगर मान लो बी और सी का दिया गया होता तो, तो कोई दिक्कत नहीं थी, आप यहाँ पे लिखते चार, यहाँ पे मान लो बी और सी का दिया गया होता तो यहाँ पे लिखते चार, यहाँ पे लिखते पाँच, यहाँ पे जो खाली जगह है यहाँ पे आठ, ये जो खाली जगह है चार, फिर नौ चौको छत्तीस, आठ चौको बत्तीस, आठ पंचे चालीस, ये इनका अनुपात हो जाता। बट जो चीज़ दी गई है वो क्या है, दी गई चीज़ क्या है, चार अनुपात पाँच किसका अनुपात है, ए और सी का। अब आप क्या करोगे, आप ए और जो ए है दोनों का, देखो ए की वैल्यू नौ है, ए की वैल्यू चार, दोनों को बराबर करोगे। दोनों को बराबर करने के लिए दोनों का एलसीएम ले लोगे, नौ और चार का एलसीएम छत्तीस, तो छत्तीस यहाँ ऊपर बनाओ तो चार से गुणा करोगे, यानी छत्तीस ये हो जाएगा, ये बत्तीस हो जाएगा, और यहाँ पे नौ से गुणा करोगे तो ये छत्तीस हो जाएगा, तो ये पैंतालीस हो जाएगा। कौन, सी। कौन पैंतालीस हो जाएगा, सी।
अब यहाँ से आपको एक चीज़ समझना है कि ए के छत्तीस होने पे, देखो ए यहाँ भी छत्तीस यहाँ भी, बी और सी बत्तीस और पैंतालीस हैं, तो ए बी सी का अनुपात कितना हो गया, ए छत्तीस है तो बी बत्तीस है और सी पैंतालीस, तो यही तीनों का अनुपात हो जाएगा। अब आपसे कहा कि बी का भाग ज्ञात करो, आपको पता है बी को मिलते हैं बत्तीस रुपये आउट ऑफ छत्तीस प्लस बत्तीस प्लस पैंतालीस, यानी कि ये कितना हो जाएगा एक सौ तेरह। देखो छत्तीस, अगर मैं तीस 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 मानूं तो तीस तीस साठ तीस नब्बे पंद्रह एक सौ पाँच और आठ एक सौ तेरह, यानी बत्तीस हिस्सा बी को मिलता है आउट ऑफ एक सौ तेरह। कुल रुपए कितने हैं इकतीस छः सौ आठ सौ छाछठ, तो इकतीस आठ सौ छाछठ लगा दो गुणे में, यानी इसका भी तो इतना ही हिस्सा मिलेगा। अब इसको काट दो, एक सौ तेरह से काटोगे भैया तो एक सौ तेरह दूना दो सौ छब्बीस हो जाएगा, दो सौ छब्बीस, ठीक है। यहाँ पे आपका बचेगा बानवे मेरे हिसाब से, बानवे क्या, इसमें कोई खुराफात नहीं है। यहाँ पे जाएगा आठ बार, ठीक है, आठ बार जाएगा तो ये आपका हो जाएगा नौ सौ चार, यानी बचेगा दो चौबीस बाईस, कितना बचेगा, हाँ बाईस, और ये वाला छः आ जाएगा यानी दो सौ छब्बीस, तो एक सौ तेरह दूना दो सौ छब्बीस, यानी आपका बी का हिस्सा है बत्तीस गुणे दो सौ बयासी, सीधे गुणा कर लो, बत्तीस दूना चौंसठ, हासिल आएगी छः, बत्तीस अट्ठे कितना होता है दो सौ छप्पन और छः दो सौ बासठ, हासिल आएगी छब्बीस, बत्तीस दूना चौंसठ और छब्बीस नब्बे, यानी बी का हिस्सा आ गया नब्बे चौबीस। बोलो क्लियर। मध्य अनुपात और तृतीय अनुपात तीन दोनों चीज़ें बताई है आपको। मैंने बताया ए बी सी, ए और बी का तृतीय अनुपात सी हो तो आप कहते हैं कि बी स्क्वायर बराबर ए सी, या आप कह सकते हैं सी बराबर बी स्क्वायर बाई ए, सी की वैल्यू होती है। तो यहाँ पे तृतीय अनुपात इसका क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर, यानी कि तीन का स्क्वायर नौ बटे पाँच, इसका तृतीय अनुपात हो गया। और इनका मध्य अनुपात, मध्य अनुपात ए और बी का क्या होता है, अंडर रूट ए बी, तो इसका मध्य अनुपात कितना हो जाएगा, अंडर रूट में one point eight into three point two. बोलो क्लियर है। यानी हम यहाँ से कह सकते हैं यहाँ पे वन बटे में सौ लिख लो तो ये अट्ठारह गुणे बत्तीस बटे सौ है, यानी कि अट्ठारह गुणे बत्तीस बटे एक बटे दस बाहर आ जाएगा। अट्ठारह का दो निकला, इधर नौ छोड़ दो, इधर बत्तीस दूना चौंसठ कर दो, तो नौ का वर्गमूल तीन, चौंसठ का आठ और बटे दस, चौबीस बटे दस, यानी कि चौबीस बटे दस कितना हो जाएगा, बारह बटे पाँच। तो ये इसका और इसका अंतर पूछा गया था, यानी बारह बटे पाँच और नौ बटे पाँच का अंतर कितना हो जाएगा, तीन बटे पाँच, यानी पॉइंट में जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा। बात खत्म। ऐसा प्रश्न करवाया नहीं करवाया, क्योंकि ए बी की वर्तमान आयु सात अनुपात आठ है, अब से छः वर्ष बाद उनकी आयु, देखो ए और बी की वर्तमान आयु आपको यानी present age seven is to eight है, कहा गया आयु कितनी हो जाएगी आठ अनुपात नौ, कितने साल बाद, छः वर्ष बाद, यानी आपने कहा सात में छः जोड़ने पे अनुपात आठ हो जाता है, आठ में छः जोड़ने पे नौ, यानी एक ratio चेंज होता है अगर हम ईयर में छः ईयर की वृद्धि करते हैं, यानी वर्तमान आयु दोनों की निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी ए की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, एक ratio बराबर छः, तो सात ratio बयालीस और आठ ratio अड़तालीस हो जाएगा। अब आपसे कहा गया ए की वर्तमान आयु से दस वर्ष अधिक है किसकी आयु, सी की आयु, यानी सी की जो आयु है वो ए से दस साल ज़्यादा है, यानी ए बयालीस है तो सी कितना हो जाएगा बयालीस दस बावन। एक लाइन का प्रश्न, ये आपका होमवर्क है। यहाँ पे थर्ड Proportion और फोर्थ Proportion की बात की गई है, तो फोर्थ Proportion का भी मैंने फॉर्मूला बताया, जाओ बैक ठीक है, और थर्ड Proportion का भी बताया, दोनों फॉर्मूले यूज करो और ये होमवर्क आप कमेंट सेक्शन में बताओ, नहीं तो बहुत मारूंगा, ठीक है। ये सबको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में। कहा गया ए बी सी डी के बीच six three four two rupees इस ratio में डिवाइड किए गए, बी और डी के हिस्से के बीच का अनुपात। देखो अगर मैं कहूँ कि इस अनुपात में ना डिवाइड करके इतने इतने डिवाइड किए गए होते तो तीन चार सात आठ पंद्रह छः इक्कीस रुपये होते। इक्कीस में से बी और डी के हिस्से का अंतर, बी का ये है डी का ये है, तो आपने कहा चार और छः का अंतर दो है, यानी दो आउट ऑफ इक्कीस अंतर आ जाता है। टोटल रुपया जितना है उसका दो बटे इक्कीस हिस्सा अंतर आता, तो दो बटे इक्कीस ऑफ तिरसठ सौ बयालीस, इक्कीस तिया तिरसठ, इक्कीस दूना बयालीस, यानी तीन सौ दो गुणे दो यानी छः सौ चार रुपये अंतर हो जाएगा। नॉर्मल सा प्रश्न, मिक्सचर एलिगेशन का प्रश्न है, लेकिन बहुत आसान सा है। कहा गया मिश्र धातु ए में धातु एक्स और वाई का अनुपात पाँच अनुपात दो है, यानी ए is an alloy, ए कोई एलॉय है जिसमें एक्स और वाई का जो ratio है वो पाँच अनुपात दो है, सिंपल सी बात में कहा गया। कहा गया बी जो है उसमें यही चीज़ तीन अनुपात चार के अनुपात में है। कहा गया ए और बी को चार अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाया गया है और सी बनाया गया है, तो सी में वाई का प्रतिशत। देखो चार अनुपात पाँच अनुपात में, तो सबसे पहले आप देख लिया करो कि इनकी मात्राएं, अगर एक्स और वाई का अनुपात ए में बात करें तो पाँच अनुपात दो है, अनुपात को जोड़ो तो पाँच दो सात, यहाँ पे तीन चार सात, दोनों जगह अनुपात बराबर, बस काम खत्म। अनुपात अगर बराबर नहीं है तो अनुपात बराबर कर लेना। उसके बाद जैसे जिस अनुपात में लिया गया उससे गुणा कर दो, तो एक्स की मात्रा चार गुणे पाँच और पाँच गुणे तीन, यानी एक्स की मात्रा हो गई चार पंचे बीस। तो पहले वाले मिक्सचर में एक्स और वाई की मात्रा ही लिख लो, तो चार से गुणा करोगे चार पंचे बीस हो जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा। यहाँ पे पाँच से गुणा करोगे पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, पाँच चौको बीस हो जाएगा। अब एक्स की मात्रा आपसे किसका प्रतिशत पूछा गया, वाई का, वाई की मात्रा कुल कितनी हुई बीस प्लस आठ अट्ठाईस, आउट ऑफ टोटल मात्रा वाई की मात्रा प्लस एक्स की मात्रा, यानी कि वाई है अट्ठाईस हिस्सा आउट ऑफ तिरसठ, तो प्रतिशत में कितना हो जाएगा अट्ठाईस बटे तिरसठ गुणे सौ, ठीक है, सात चौको अट्ठाईस, सात नवा तिरसठ, ठीक है, यानी चार सौ बटे नौ, सौ बटे नौ होता है ग्यारह सही एक बटे नौ, तो उसका चार गुना हो जाएगा चौवालीस सही चार बटे नौ, क्या प्रतिशत, क्या चीज़ वाई। बोलो क्लियर है। चार पांच जनों की बात की गई, केशव सुरजीत और थॉमस, केशव सुरजीत और थॉमस किस अनुपात में निवेश करते हैं, two is to three is to four के ratio में इन्वेस्ट करते हैं। क्योंकि उनके निवेश की अवधि का अनुपात यानी टाइम जो उन्होंने इन्वेस्ट करा वो पाँच महीने के लिए इन्होंने, छः महीने के लिए इन्होंने, नौ महीने के लिए इन्होंने। लाभ का बीस प्रतिशत कार्यालय के किराए और रख रखाव पर खर्च हुए, शेष लाभ आपस में बांटा गया। केशव और सुरजीत के लाभ के हिस्सों के बीच का अंतर यानी केशव को जो हिस्सा मिलता है और सुरजीत को, यानी difference between shares of profits of Keshav and Surjit, यानी केशव और सुरजीत का जो डिफरेंस है वो सेवन टू सिक्स फोर है, तो आपको टोटल प्रॉफिट बताना है। नॉर्मल सी बात। देखो एक बात बताओ मेरे को, आपको पता है कि जो प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट किस ratio में मिलता है, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम के ratio में। बोलो क्लियर है? यानी कि केशव का प्रॉफिट इन्वेस्टमेंट दो, टाइम पाँच, यानी दो पंचे दस, तीन छः अट्ठारह, चार नौ छत्तीस।
दो से कट रहा है, यानी पाँच अनुपात नौ अनुपात अट्ठारह के अनुपात में इनके प्रॉफिट का ratio होगा। किसका ratio होगा? प्रॉफिट का ratio. आपने कहा कि अगर एक्स ही एक्स रुपए का प्रॉफिट होता है तो उसका बीस परसेंट तो बांट दिया गया वर्कर्स के बीच में रख रखाव के लिए, तो बचा कितना? इसका अस्सी परसेंट यानी फोर एक्स बटे फाइव। और फोर एक्स बटे फाइव जो है आपको पता है कि जो पार्टनरशिप होती है उसमें कहा गया है कि जो जिस अनुपात में आप इन्वेस्टमेंट करोगे, इन्वेस्टमेंट मतलब इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम का जो आपके ratio होगा उसी अनुपात में आपको लाभ मिलेगा। यानी कि अगर मैं बात करूं कि केसों का हिस्सा कितना होगा, तो केसों का हिस्सा होगा पाँच आउट ऑफ पाँच नौ चौदह अट्ठारह बत्तीस, और सुरजीत का हिस्सा होगा नौ आउट ऑफ बत्तीस। ठीक है, यानी कि आपने कहा सुरजीत का हिस्सा कितना हो रहा है नौ आउट ऑफ बत्तीस, केसों का हिस्सा हो रहा है पाँच आउट ऑफ बत्तीस, तो इनके हिस्सों के बीच का अंतर नौ बटे बत्तीस माइनस पाँच बटे बत्तीस, किसका? जो पैसा लाभ का बचा हो। और इसका अंतर आपको दिया गया है बहत्तर सौ चौंसठ, दिया गया है नहीं दिया गया? अब आपने कहा चार और ये इधर नौ माइनस पाँच यानी कि चार बचेगा, तो चार चार सोलह, ये बचा दो, यानी एक्स बटे कितना, देखो ऐसे हटाओ ये सब ज़्यादा नाटक हो रहा है, देखो देखो चार एक्स बटे पाँच गुणे चार एक्स बटे बत्तीस यानी सोलह एक्स बटे एक सौ साठ हो जाएगा, ये बराबर हो गया बहत्तर सौ चौंसठ। आपने टोटल लाभ माना है एक्स, ये कटा दस, दस इधर चला जाएगा, यानी टोटल लाभ आ गया बहत्तर हज़ार छः सौ चालीस। नॉर्मल सा प्रश्न। क्या कहा गया? ए और बी का जो अनुपात है वो पाँच अनुपात आठ है। बोलो क्लियर है? कहा गया दोनों संख्याओं में पाँच जोड़ा जाता है, पाँच जोड़ दो, यानी पाँच इसमें जुड़ा पाँच इसमें जुड़ा, तो इनका जो ratio वो दो अनुपात तीन हो जाता है। अब पाँच में कुछ जुड़ के पाँच दो हो रहा है, अच्छा लग रहा है? नहीं, तो क्या काम करो, पाँच से बड़ा बनाने के लिए इसमें तीन से गुणा कर दो, यानी ये छः हो जाएगा, ये नौ। अब आपका प्रश्न समझ में आ रहा है कि पाँच में पाँच जोड़ा गया, पाँच ratio में पाँच जोड़ने पे ये छः ratio हो जाता है, आठ ratio में पाँच जोड़ने पे नौ ratio हो जाता है, यानी एक ratio चेंज करने के लिए पाँच से छः जाने के लिए, यानी एक ratio के लिए हमें पाँच जोड़ना पड़ता है, यानी एक ratio बराबर पाँच हो गया। तो ए और बी के बीच का अंतर यानी पाँच और आठ का अंतर कितना हो जाएगा, तीन। एक ratio बराबर पाँच तो तीन ratio बराबर पंद्रह। ये मेथड जाके देखना कितने लोगों ने कराई है, ठीक है। तो ये मेथड होती है अपनी, ठीक है, ये आपकी त्रिपाठी की मेथड नहीं, ये योर मेथड है, आपकी अपनी मेथड। कहा गया ए और बी की मासिक आय का अनुपात, इनकम का ratio दिया गया ए और बी के लिए चार अनुपात पाँच। बोलो क्लियर है? कहा गया मासिक व्यय का अनुपात, एक्सपेंडिचर का अनुपात तीन अनुपात आठ। कहा गया ए और बी के व्यय बराबर हो, ए की सॉरी ए की आय और बी के व्यय बराबर हो, यानी ए की जो इनकम है बी के व्यय के बराबर है। देखो अगर मैं कहूँ इनकम इनकी चार एक्स पाँच एक्स थी, तो इनकी इन्वेस्टमेंट जो खर्चा है एक्सपेंडिचर है वो तीन वाई आठ वाई है। आपको दिया गया कि जो फोर एक्स है यानी ए की इनकम है वो बी के एक्सपेंडिचर यानी आठ वाई के बराबर है, यानी एक्स बराबर हो गया दो वाई, एक्स बराबर दो वाई। अब एक्स बराबर दो वाई हो गया तो ए की कमाई चार एक्स यानी कि आठ वाई, और बी का कमाई पाँच एक्स यानी कि दस वाई। अब दोनों की सेविंग निकाल लो, दोनों की सेविंग आठ वाई कमाते हैं, तीन वाई खर्च करते हैं तो पाँच वाई सेविंग, दस वाई कमाते हैं, आठ वाई खर्च करते हैं यानी दो वाई सेविंग, दोनों का अनुपात तो वाई वाई कट गया यानी पाँच अनुपात दो हो गया। ठीक है, ऐसा प्रश्न कहा गया दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है, पहली संख्या से पाँच घटाया जाए दूसरी संख्या में छः जोड़ा जाए तो अनुपात देखो दो अनुपात तीन था। ठीक है, हमने क्या किया, पह दो अनुपात तीन तो सीधे मान लिया करो, जब दोनों में सेम चीज़ ना चेंज हो रही हो यानी कि सेम घटाया बढ़ाया ना जा रहा हो तो पहली संख्या टू एक्स मान लो, दूसरी संख्या तीन एक्स। कहा गया पहली में पाँच घटाया गया और दूसरी में छः जोड़ा गया तो जो इनका अनुपात है पाँच अनुपात बारह हो गया। तो कहा गया पह दोनों संख्याओं में आठ जोड़ा जाए यानी टू एक्स प्लस एट किया जाए और थ्री एक्स प्लस एट किया जाए तो इनका अनुपात कितना होगा, यानी ये निकालना है। जब पाँच अनुपात बारह है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो बारह से गुणा करोगे तो चौबीस एक्स माइनस आठ बराबर पंद्रह एक्स प्लस तीस, घटाओगे नौ एक्स बराबर नब्बे यानी एक्स बराबर दस हो जाएगा। अब एक्स बराबर दस तो टू एक्स प्लस एट अट्ठारह, तीन एक्स प्लस दस अड़तीस, अट्ठारह और अड़तीस का अनुपात कितना, सॉरी ये अट्ठाईस और अड़तीस का अनुपात कितना हो जाएगा चौदह अनुपात उन्नीस। नॉर्मल सा प्रश्न। फोर्थ Proportion वाला मैंने आपको बता रखा है क्या होता है, आपको पता है बारह बटे अट्ठारह, अगर फोर्थ Proportion इसका बारह अट्ठारह और छः का ये प्रश्न करवाया ही है। ठीक है, ये प्रश्न चलो बारह बटे अट्ठारह बराबर सिक्स बटे, अगर फोर्थ Proportion ऐसे मैं मानूँ, फोर्थ Proportion फोर्थ Proportion को ऐसे लिख दूँ तो यहाँ से फोर्थ Proportion कितना हो जाएगा अट्ठारह छक्के एक सौ आठ बटे बारह यानी कि नौ। फोर और के के तृतीय अनुपात, तृतीय अनुपात क्या हो जाएगा के स्क्वायर बाई फोर, यही तो हो जाएगा के स्क्वायर बाई फोर। तो यहाँ से आपने कहा कि फोर्थ Proportion इसका इसके थर्ड Proportion के बराबर यानी के स्क्वायर बाई फोर के बराबर, ये फोर लिखा हुआ है। ठीक है, यानी के स्क्वायर बराबर छत्तीस तो के बराबर कितना हो जाएगा छः। ये प्रश्नों को आपको समझना होगा, इसी वजह से मैंने concept third proportion, second proportion, mean proportion सबको देखिएगा। यहाँ पे प्रश्न में थोड़ा हिंदी में सही कर लेना। कहा गया चौबीस, चालीस, तैंतीस और सत्तावन प्रत्येक में से एक्स घटाने पे सारी संख्याएं Proportion में है, तो पाँच एक्स बारह और फोर एक्स प्लस पंद्रह का ratio बताना है। वही काम करना है। आपने कहा एक्स घटाने पे, मैंने कहा कोई बात नहीं, चौबीस, ठीक है, चौबीस में से एक्स घटाया गया और चालीस में से एक्स घटाया गया, बोलो क्लियर है। ये बराबर हो रहा है तैंतीस में से एक्स घटाया जा रहा है और सत्तावन में से एक्स घटाया जा रहा है, इसके ratio के। ठीक है, आपने दोनों साइड का डिफरेंस ले लिया, इधर का डिफरेंस आया चौबीस, इधर का डिफरेंस आया सोलह, सोलह और चौबीस का एलसीएम एक सौ चौवालीस, यानी इधर गुणा करेंगे नौ से, इधर गुणा करेंगे छः से और दोनों के अंश को बराबर कर देंगे। तो नौ गुणे चौबीस माइनस एक्स यानी कि दो सौ सोलह माइनस नौ एक्स, ये बराबर हो जाएगा सिक्स टाइम्स ऑफ यानी one ninety eight minus six x, यानी यहाँ से three x is equal to कितना हो जाएगा अट्ठारह, यानी एक्स बराबर छः। अब एक्स बराबर छः हो गया तो आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है फाइव एक्स प्लस ट्वेल्व यानी पाँच छः तीस बारह बयालीस, और इसका अनुपात किससे निकालना है फोर एक्स प्लस फिफ्टीन से, यानी चार छः चौबीस पंद्रह उनतालीस।
तीन से काट देंगे तो चौदह अनुपात तेरह आपका ratio हो जाएगा। क्लियर? ये प्रश्न आपके लिए फिर से होमवर्क है। चौवन में से एक्स घटाएगा, उनचास में से एक्स घटाएगा, डिफरेंस ले लोगे तो कितना हो जाएगा पाँच, यानी कि पाँच इधर हो गया डिफरेंस, इधर चौवन माइनस एक्स है, इधर बाईस माइनस एक्स है, ठीक है। आपने कहा इधर पाँच हो गया, इधर एक, यानी इधर पाँच से गुणा कर देंगे, पाँच से गुणा कर देना, यानी चौवन माइनस एक्स बराबर पाँच टाइम्स ऑफ इतना, यानी एक सौ दस माइनस चौवन, यानी कि ये छप्पन हो जाएगा, छप्पन बराबर चार एक्स, यानी एक्स बराबर चौदह। अब एक्स बराबर चौदह हो जाएगा तो चौदह अट्ठे एक सौ बारह माइनस पच्चीस, एक सौ बारह माइनस पच्चीस कितना हो जाएगा, हम्म, तेरह सत्तासी, और बटे ये कितना हो जाएगा, अट्ठानवे में से छब्बीस जाएगा तो कितना हो जाएगा बहत्तर, तीन से काटोगे उनतीस, तीन से काटोगे चौबीस, ये आपका ratio हो जाएगा। तृतीय अनुपात चतुर्थ अनुपात फिर से तो नहीं बताना पड़ेगा। तृतीय अनुपात मैंने फिर से बताया, देखो ये फिर से बता दे रहा हूँ, ए बी का अगर तृतीय अनुपात सी है, तृतीय अनुपात बोले तो ई है, तो आप कहते हैं कि ए और बी का जो ratio है वही बी और सी का होगा, तो तृतीय अनुपात सी की वैल्यू हो जाती है बी स्क्वायर बाई। ये क्या है, थर्ड Proportion. ये फॉर्मूला नोट कर लो, याद कर लो। चतुर्थ अनुपात मैंने बताया कि अगर ए बी सी का, फिर से देखो ए बी सी का फोर्थ Proportion डी है, फोर्थ Proportion डी है, तो आप यहाँ से डी की वैल्यू निकाल सकते हैं, ए बाई बी बराबर सी बाई डी करेंगे, या हम डी कह सकते हैं कि बी सी बाई ए होगा। दोनों फॉर्मूले मैंने लिख दिए। अब ये आप हर प्रश्न में करो या सीधे एक जगह। अब यहाँ से हमारा थर्ड Proportion कितना हो जाएगा, नौ का स्क्वायर बटे तीन, यानी कि इक्यासी बटे तीन, यानी कि सत्ताईस, तो पी की वैल्यू हो गई सत्ताईस। आपने कहा सिक्स पी फोर का चतुर्थ अनुपात ज्ञात करो, यानी छः सत्ताईस और चार का चतुर्थ अनुपात, छः सत्ताईस और चार का चतुर्थ अनुपात, आपने कहा इन पीछे वाले दोनों का गुणा, यानी सत्ताईस चौको एक सौ आठ, आगे वाले से भाग आठ छः से डिवाइड करना है, एक सौ आठ में छः से डिवाइड करोगे अट्ठारह उत्तर आ जाएगा। अगले प्रश्न में कुछ भी नहीं है। कहा गया monthly salary of Anil and Kumud, Anil और कुमुद की जो सैलरी का अनुपात है वो उन्नीस अनुपात सत्रह है, ठीक है। कहा गया कि Anil and Kamal get salary hike दो हज़ार और एक हज़ार, इसमें दो हज़ार की वृद्धि हुई और इसमें एक हज़ार की वृद्धि हुई और उनका ratio आठ अनुपात सात हो गया। तो आपसे कहा गया प्रेजेंट सैलरी ऑफ कुमुद निकालनी है। देखो हमने कहा उन्नीस एक्स पहले थी, दो हज़ार की वृद्धि हुई, सत्रह एक्स पहले थी, एक हज़ार की वृद्धि हुई, इनका अनुपात आठ अनुपात सात हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करके बराबर कर दो, और क्रॉस मल्टीप्लाई करने में आपको दिमाग क्या लगाना है, उन्नीस सत्ते कितना होता है, उन्नीस सत्ते कितना होता है एक सौ तैंतीस, यानी एक सौ तैंतीस इधर हो रहा है, और आठ गुणे सत्रह कितना हो जाएगा एक सौ छत्तीस, तो एक सौ तैंतीस और एक सौ छत्तीस का डिफरेंस यानी तीन एक्स बराबर सात दूनी चौदह में से आठ यानी कि छः हज़ार, यानी एक्स बराबर कितना हो गया दो हज़ार, एक्स दो हज़ार हो गया। तो आपसे निकालने को क्या कहा गया था, कुमुद का वर्तमान वेतन, कुमुद पीछे वाले थे यानी सत्रह एक्स यानी सत्रह दूना चौंतीस हज़ार इनका वेतन हो गया। नॉर्मल सी बात वही वाला है। कहा गया कि ए बी सी डी के बीच किसी धनराशि को इस अनुपात में डिवाइड किया जाता है कि इनका ratio ये है, ए और डी के भागों के बीच अंतर, तो कुल राशि। अब देखो यहाँ पे ऐसे प्रश्नों को ऐसे क्वेश्चन में देखते ही आपको क्या काम करना है, ए और डी के ratio के, ए और डी का डिफरेंस कितना हो जाएगा, चार और पैंतालीस का डिफरेंस इकतालीस, इकतालीस बराबर आपको दिया गया पचपन सौ पैंतीस, दिया गया नहीं दिया गया। आपसे पूछा क्या गया कुल, यानी चार बारह सोलह और तीस छत्तीस, पाँच इकतालीस चालीस इक्यासी, आपसे इक्यासी पूछा गया, इक्यासी बराबर पचपन पैंतीस, तो इक्यासी बराबर पूछा गया, तो यहाँ से एक बराबर निकाल लो, पचपन पैंतीस बटे इकतालीस हो जाएगा। बोलो क्लियर है, इकतालीस इक्यानवे इकतालीस, बचा कितना चौदह, एक सौ तैंतालीस, तीन बार जाएगा कितना हो जाएगा एक सौ तेईस, बचेगा कितना बीस, दो सौ पाँच, पाँच बार जाएगा यानी एक बराबर एक सौ पैंतीस, तो इक्यासी बराबर कितना हो जाएगा इक्यासी गुणे एक सौ पैंतीस, आप गुणा कर दो, इक्यासी पंचे चार सौ पाँच, हासिल आई चालीस, इक्यासी तिया दो सौ तैंतालीस, चालीस दो सौ तिरासी, हासिल आई अट्ठाईस, इक्यासी का नाम इक्यासी और अट्ठाईस कितना हो जाएगा, हम्म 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 कहाँ गलती कर दी हमने, <laughs> इक्यासी तिया दो सौ तैंतालीस और बीस दो सौ तिरसठ हो गया, इक्यासी करने में इक्यासी, फिर से गुणा कर ले रहे हैं, एक सौ पैंतीस हो गया, आठ पंचे चालीस हो गया, आठ तिया चौबीस और चार अट्ठाईस हो गया, आठ इक्यानवे आठ दो दस हो गया। ये थोड़ा सा हम गलत कहीं कर रहे हैं, पचपन सौ पैंतीस में हमने डिवाइड किया जब इकतालीस से तो सही आया हमारा, देख लो पचपन सौ पैंतीस को अगर हम डिवाइड करेंगे इकतालीस से तो कितना आएगा एक सौ पैंतीस आएगा, और एक सौ पैंतीस में इक्यासी से गुणा करना है तो हमारा कितना आना चाहिए दस नौ सौ पैंतीस। ये थोड़ा सा कहीं आंसर में गलत है, दस नौ सौ पैंतीस होगा, ठीक है, दस नौ सौ पैंतीस होगा, तो ये आप देख लेना, ठीक है, दस नौ सौ पैंतीस। और आप एक चीज़ ये भी चेक कर लेना, चार बारह कितना होता है सोलह, सोलह तीस, सोलह तीस छियालीस और प्लस पैंतालीस, हम इक्यानबे निकालना है, हम वही गलत कर रहे हैं, यानी इक्यानबे निकालना है, यानी कि तेरह सौ पचास उसमें ऐड कर देना है, दस नौ सौ पैंतीस में कितना जोड़ देना, अरे यहाँ पे इक्यानबे निकालना है, ठीक है, तो यहाँ पे तेरह सौ पचास और ऐड कर देना तो आपका उत्तर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा पचासी, नौ तीन बारह, एक एक दो, बारह दो सौ पचासी, एकदम सही है, ठीक है, एकदम सही। तो आपको इक्यानबे निकालना था, बोलो क्लियर। तो भैया ये थे प्रश्न जो आपके किस चैप्टर से पूछे गए थे, Ratio and proportion से पूछे गए थे, यानी अनुपात और समानुपात से पूछे गए थे। ये मैंने इस वजह से करवा दिया ताकि प्रॉफिट एंड लॉस में अगर मैं Ratio and proportion का कॉन्सेप्ट यूज करूं या एवरेज में या मैं प्रॉफिट एंड लॉस में या और कौन सा चैप्टर बच रहा है और एक आध चैप्टर बच रहा है, इन चैप्टर्स में अगर Ratio and proportion का यूज करूं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपने यहाँ से ठीक सीख लिया थर्ड Proportion क्या होता है, सेकंड Proportion क्या होता है, मीन Proportion क्या होता है, फोर्थ Proportion क्या होता है, ये चीज़ें भी समझ ली और जितने टाइप के क्वेश्चंस यानी all types has been have been covered, यानी ऑल टाइप्स जितने भी टाइप के प्रश्न आ सकते थे आपके एग्जाम में क्या हो गए हैं, कवर हो गए हैं। अब आई होप आपको सब कुछ समझ में भी आ गया होगा, और अगर समझ में आ गया तो आपको वीडियो के साथ क्या करना है सब कुछ पता है। पीडीएफ के लिए Telegram Channel ज्वाइन कर लें। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द अगली क्लास के साथ। एक बार सबको happy Holi, bye bye, take care, all the very best for your all exams. Vande Mataram, जय हिंद।